यह है isro का EOS-06 satellite, जो करोड़ों लोगों का पेट भरता है और लाखों लोगों को रोजगार देता है, इंडिया में ही नहीं पूरे दुनिया में। देखो, इंडिया की कोस्ट लाइन बहुत बड़ी है, राइट? इसका कॉन्सिक्वेंस क्या है? इसका कॉन्सिक्वेंस ये है कि कोस्टल स्टेट जो है उसका काफी बड़ा पॉपुलेशन साइज ओशन के ऊपर डिपेंड है अपने डाइटरी नीड्स को फुलफिल करने के लिए। बेसिकली फिश बहुत खाते हैं ये लोग, काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है इनके कल्चर का। तो मैं हमेशा सोचता था कि ये जो फिशरमैन है अपने, वो फिश कैसे पकड़ते हैं? क्या वो रैंडमली किसी बोट अपना डायरेक्शन में लेके जाते हैं और फिर नेट्स डालते हैं? उन्हें कैसे पता कि यही मुझे फिश मिलेगा? यही प्रॉब्लम सॉल्व करने देख रहा है ये सैटेलाइट EOS-06 या Oceansat 3। तो बेसिकली इसके ऊपर तीन अलग खूबसूरत इंस्ट्रूमेंट्स लगे हैं जो साथ में काम करके प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि यहाँ फिश मिलेगा, यहाँ नहीं मिलेगा, यहाँ फिश मिलेगा, ताकि फिशरमैन वहां जाके फिश पकड़ पाए। तो मैं एकदम एक्साइटेड, मैं निकला बीच को जानने के लिए, फिशरमैन से बात करने के लिए। मुझे लगा ये लोग मुझे एक्सप्लेन करेंगे कि हाँ ऐसे ऐसे आता है, ऐसे डेली बुलेटिन वगैरह आता है। बट अफसोस, जिन फिशरमैन को मैं मिला वो ट्रेडिशनल मेथड ज्यादा प्रीफर करते थे। इनफैक्ट उन्हें सैटेलाइट वैटेलाइट मालूम भी नहीं था कि ऐसा कुछ होता है, बुलेटिन वगैरह आता है इस सब का। इस प्रॉब्लम को मैं बाद में एड्रेस करूंगा क्यों इन्हें पोटेंशियल आगे इशू हो सकता है, पर फिलहाल के लिए मैंने उनसे ज्यादा पूछा क्वेश्चंस कि क्या कैसे वो ढूंढते हैं। तो उन्होंने बेसिकली तीन पॉइंट्स दिए मुझे। सबसे पहला था जनरल फील विद एक्सपीरियंस, कि उन्हें पता है कि यहाँ होगा करके, वो ऐसा डाल नहीं सकते इक्वेशन वगैरह में कि यहाँ क्यों है। सेकेंडली, यूजुअली कोई तो एक पर्सन होता है, मतलब बहुत सारे बोट्स एक साथ निकलते हैं तो किसी एक पर्सन को एक्सपीरियंस होता है तो वो गाइड करता है। Again same with experience. Third thing, ये गौर करो, मतलब यहाँ पे फोकस करो, ये इंपॉर्टेंट है, ग्रीन वाटर। हाँ ग्रीन।
आनी कसले कसले नुस्तें ते लायक बांगडे खंय मेळटा ते तुका कशें कळटा?
हय.
एक्सपिरियन्स की?
उदक ग्रीन उदक वायट उदक उदकाचें आसा वॉटर वॉटराचें.
हा हा हा. वॉटर कलराचेर.
कलर.
ये ये ग्रीन वाटर मिस्ट्री सॉल्व करेगी कि Oceansat 3 इतना अच्छा कैसे है फिश हंट करने में। Green water equals good water. हाँ, green water equals good water. समझाता हूँ। देखो, लैंड पे, जमीन पे हमारा फूड चेन है, राइट? बड़ा एनिमल छोटा एनिमल को खाएगा, छोटा एनिमल और छोटा एनिमल को खाएगा, और वो छोटा एनिमल शायद प्लांट्स, अ, वगैरह घास फूस कुछ खाए, करेक्ट। सिमिलरली ओशन में भी एक फूड चेन होता ही है। बड़ा फिश छोटा फिश को खाएगा, छोटा फिश शायद इवन छोटे फिश को खाए, एंड वो छोटा फिश एक्स खाएगा। ये एक्स थोड़ा होल्ड कर कर को मैं समझाता हूँ क्या बोल रहा हूँ। एक एग्जांपल लेते हैं मैकरल का, अ, जिसे बांगड़ा कहते हैं, गोवा साइड में भी इसे बांगड़ा कहते हैं। मैकरल जो है वो छोटे फिश खा सकता है या, अ, कुछ और भी खा सकता है, डिपेंड्स। पर ये छोटा फिश जो है वो बहुत छोटे एनिमल्स को खाएगा, ठीक है, बहुत छोटे एनिमल्स। इन एनिमल्स को कहते हैं जू प्लैंक्टन। अब जू प्लैंक्टन माइक्रो, माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स को रिफर करते हैं। काफी जैसे प्रॉन्स के वगैरह बच्चे होते हैं वो भी शायद, अ, कैटेगराइज कर सकते हैं अब जू प्लैंक्टन्स में। बट ये छोटा फिश माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स को खाएगा, पर ये माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स डिपेंड होंगे बहुत छोटे प्लांट्स के ऊपर, और वही एक्स जो है फाइटोप्लैंक्टन। ये एक बहुत बड़ी कैटेगरी है, बहुत बड़ी फैमिली है। पर इनका स्पेशलिटी क्या हुआ, सिंस ये प्लांट्स है इनमें होगा क्लोरोफिल, जो प्लांट्स को उनका कैरेक्टरिस्टिक ग्रीन कलर देते हैं। इनफैक्ट कभी-कभी ये इतने सारे हो सकते हैं कि पूरा ब्लूम्स, फाइटोप्लैंक्टन ब्लूम दिखता है स्पेस से क्लियरली कि यहाँ पूरा ही कलर चेंज हुआ है ओशन का करके। तो बेसिकली क्या है, अगर आपको फिश को ढूंढना है तो आप उसको फिश का फूड का सोर्स ढूंढो तो आपको फिश मिलेगा पकड़ने। तो पर ये फाइटोप्लैंक्टन हम कैसे ढूंढे? क्या हम रैंडमली ऐसा कैमरा खींच के फोटो ले ले? नहीं, isro ने इसके लिए एक स्पेशल कैमरा सिस्टम बिल्ड किया और वो है ये। अब इसे देखो, मैं समझाता हूँ ये क्या है। ये OCM 3 यानी ओशन कलर मॉनिटर 3, तीन या थ्री इसलिए क्योंकि ये उनका थर्ड इंजीनियर्ड सैंपल है। One and two Oceansat one and Oceansat two respectively के ऊपर फ्लाई किया था। अब इसके ऊपर देखो ये रेक्टेंगल पीसेस, राइट, ऐसे तेरह पीसेस दिख रहा है। ये तेरह पीस ईच एक इंडिविजुअल कैमरा है। तेरह क्यों वो एक्सप्लेन करूंगा, पर पहले ये देखो आप शेप इतना अलग क्यों है। यूजुअली कैमरास का स्क्वायर या एक बड़ा रेक्टेंगल की तरह होता है, राइट, जो एपर्चर है जहां से लाइट अंदर आती है। ये इतना बारीक ऐसा थिन स्लाइस की तरह क्यों है? वो इसलिए क्योंकि ये एक स्नैपशॉट कैमरा नहीं है, ये है एक लाइन स्कैन कैमरा। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब जैसे सैटेलाइट मूव हो रहा है वैसे डेटा अंदर आते जाएगा और वो स्ट्रीम करता जाएगा डेटा। तो ये एक बड़ा सेंसर की तरह क्लिक नहीं करना आपको, वो कंटिन्यूसली इमेज बनाते जाएगा। थर्टीन क्यों? थर्टीन अलग कैमरास क्यों? थर्टीन अलग इसलिए है क्योंकि हमें क्लोरोफिल डिटेक्ट करना है तो कुछ स्पेसिफिक वेवलेंथ से जिन्हें हमें टारगेट करने पड़ेंगे। क्लोरोफिल के जगह दूसरे जैसे आल्गे वगैरह को भी अगर हमें टारगेट करना है तो अलग वेवलेंथ टारगेट करने पड़ेंगे। तो आपकी स्क्रीन के ऊपर अभी ये टेबल है जो एक्सप्लेन करता है कौन से कौन से वेवलेंथ में OCM 3 images लेता है और उनका फंक्शन क्या है। एक और इंटरेस्टिंग चीज देखो, इसमें कुछ एटमॉस्फेरिक करेक्शन के लिए फोटोज लिए जा रहे हैं। वो इसलिए क्योंकि जब आप स्पेस से ग्राउंड पे देखोगे तो आपका जो कलर है वो थोड़ा अलग होगा कंपेयर टू ग्राउंड, और अगर आपका कलर अलग है तो आपके मेजरमेंट्स अलग होंगे। इसलिए ये अलग अलग बैंड्स में फोटोज लेके उनसे एटमॉस्फेरिक करेक्शन की वैल्यू डिराइव करते हैं, जो काफी इंटरेस्टिंग है। एक और फन फैक्ट बोलता हूँ आपको, OCM 3 जो है वो टिल्ट कर सकता है मोटर से, पर क्यों? ऐसे ही तो वो फीचर नहीं डालेंगे, राइट, कूल है इसलिए नहीं। देखो इमेजिन करो Oceansat 3 एक्स एंगल पे धरती के ओशन के पास देख रहा है, ठीक है, और उसी अपोजिट एक्स एंगल पे सन हुआ तो भी होगा क्या, Oceansat के इमेजेस में पूरा सन आ जाएगा, वो पूरा ऐसा चमक चमक आ जाएगा। तो उसे अवॉइड करने के लिए Oceansat 3 जो है OCM को टिल्ट कर सकता है। इसका अगर आपको टेक्निकल नेम चाहिए तो इसे कहते हैं सन ग्लिट, और जो हम यहाँ कर रहे हैं वो है सन ग्लिट अवॉइडेंस। एंड आपको दिख रहे होंगे थोड़े पाइप्स वगैरह कनेक्टेड है और साइड में ऐसा बड़ा प्लेट जैसा, ये उसका प्रॉबेबली, प्रॉबेबली उसका थर्मल मैनेजमेंट सिस्टम है, जितना एक पेपर से मुझे पता चला। अभी आते हैं उन फिशरमैन के ऊपर जिनको मैं मिला, वो कह रहे थे राइट ग्रीन वाटर से उन्हें आइडिया आता है। तो आप अभी कहोगे अरे पता तो चल रहा है राइट उन्हें जीएस की ग्रीन वाटर है, फिश मिल रहा है, खत्म। वेल नहीं, जब मैं उनसे मिला उनके काफी टाइम्स ऐसे थे जब उन्हें फिश नहीं मिल रहा था डिस्पाइट बीइंग ग्रीन वाटर। अभी क्यों? वो इसलिए क्योंकि ऑल्दो ग्रीन वाटर वो उन्हें पता चलता है कि फिश का है करके, पर एक चीज है जो वो इजीली मेजर नहीं कर सकते और वो है सी सरफेस टेम्परेचर कि क्या है, गर्म है पानी की ठंडा है। और टेम्परेचर से फिश और ये फाइटोप्लैंक्टन सबका बिहेवियर बदल जाता है, जिससे फिश का लोकेशन भी बदलेगा। और वही मेजर करने के लिए isro ने ये एकदम खूबसूरत मैकेनिकल डिवाइस बनाया जो है SSTM 1 या सी सरफेस टेम्परेचर मॉनिटर 1। ये उनका फर्स्ट अटेम्प्ट है इसके ऊपर। काफी कॉम्प्लिकेटेड दिख रहा है मुझे पता है, पर एक्चुअली है नहीं, मुझे एक्सप्लेन करने दो। नीचे हमें स्ट्रक्चर जैसे दिख रहे हैं, राइट, ये मेटल के स्ट्रक्चर्स। अब ये डैम्पनिंग स्ट्रक्चर्स है कि जस्ट फिक्स स्ट्रक्चर्स है, आई एम नॉट श्योर, पर इस पूरे असेंबली के ऊपर ये ऐसा बड़ा सा सब स्ट्रक्चर असेंबल्ड है। अब आप लेफ्ट में देखोगे तो आपको ब्लैक कलर जैसी कोई चीज दिख रही है, उसके ऊपर आऊंगा मैं। राइट में एक होल है जहां से लाइट अंदर आ रहा है, क्योंकि मेरा लाइट वैसा है, बट जब वो उड़ रहा है तब लाइट अंदर नहीं आएगा। यहाँ से। बीच में मिरर दिख रहा है आपको, तो धरती की इमेजेस इस मिरर के ऊपर गिरेंगे, फिर इस मिरर से रिफ्लेक्ट होकर नीचे जाएगा जो है सेंसर के ऊपर, ठीक है। पर ये जो पूरा मिरर असेंबली है वो अटैच्ड है एक रोटेटिंग डिवाइस मोटर के ऊपर, ये पूरा ऐसे घूम सकता है मिरर, यानी कि जब वो इमेजेस लेगा वो ऐसे लेफ्ट से राइट से लेफ्ट से राइट से ऐसे लेगा धरती के, ऐसे झाड़ू मार रहा है जैसे, करेक्ट, हम झाड़ू लेफ्ट राइट मारते हैं। आप शायद हंस रहे हो गया अभी कि ये झाड़ू की बात क्यों कर रहा है, पर ये एक्चुअली एक टेक्निकल टर्म इस केस में, और वो है विस्क ब्रूम टेक्निक, यानी आप लेफ्ट से राइट ऐसे करके इमेज लेते हो। अब ये भी दो वेवलेंथ्स में वगैरह लेते हैं करेक्शन के लिए भी, पर इसका ना थोड़ा स्कैन मैकेनिज्म जो है वो काफी इंट्रिकेट है, काफी कॉम्प्लिकेटेड है। देखो फर्स्ट साइकिल में मिरर घूमेगा उस ब्लैक चीज की तरफ, और ये ब्लैक चीज है बीबी यानी ब्लैक बॉडी, यानी ये ऑलमोस्ट कुछ रिफ्लेक्ट नहीं करेगी, और इसका रिफ्लेक्टेंस का जो भी वैल्यू है आउटपुट वो isro ने धरती पे मेजर किया है, तो ये कैलिब्रेशन के लिए यूज होगा सेंसर का, ठीक है। फिर मिरर अभी राइट तक आएगा, ठीक है, घूमेगा और वो होल से पहले रुकेगा, then वो वापस जाएगा, पर अभी बीबी के पास नहीं जाएगा, वो अभी बीबी से थोड़ा पहले रुकेगा, वापस जाएगा, अभी होल तक वो स्कैन करेगा, और इसे isro कहता है एसएल स्कैन, यानी स्पेस लुक स्कैन। वो लिटरली स्पेस में देख रहा होगा। ये होता है उनका थर्मल सिग्नेचर निकालने के लिए मिरर का या सेंसर का, और ये वो रिपीट करेगा, तो एक बार वो बीबी कैलिब्रेशन स्कैन करेगा, एक बार वो जो स्पेस लुक स्कैन है वो करेगा। तो एक काफी इंट्रिकेट मैकेनिज्म है, और ये कितने तेजी से करता है I am not sure, but uh, मैंने एक रिप्रेजेंटेटिव एनिमेशन दिखाया आपको। तो SSTM काफी कॉम्प्लिकेटेड है, एंड ये SSTM और OCM दोनों मिलके isro नहीं, INCOIS यानी यानी Indian National Centre for Ocean Information Services, ये लोग मॉडल करते हैं कि यहाँ पे इस टाइम वो फिश था, ये गर्मी थी, ये आ, ये क्लोरोफिल कंटेंट वगैरह था आसपास वैसे। एंड then वो रोज एक बुलेटिन डिप्लॉय करते हैं जहाँ पे वो मेंशन करते हैं कि इस रीजन में शायद ये गोवा रीजन में ये मिलेगा, महाराष्ट्र के ये रीजन में, तमिलनाडु के ये रीजन में, वैसा कि यहाँ यहाँ फिश मिलेगा। उन्होंने क्वालकॉम फॉर गुड करके एक उनका इनिशिएटिव है क्वालकॉम का, उसके साथ भी पार्टनर करके एक फिश फाइंडर ऐप आप डाउनलोड करके देख सकते हो, वो भी किया है उन्होंने, जहाँ पे ट्यूना वगैरह का आता है प्रिडिक्शंस की कहाँ मिल सकता है। पर रिसेंटली OCM, सॉरी OCM नहीं, SSTM को इशू आया है, एनोमली हुई है उसके साथ। अब ये टेम्पररी है कि परमानेंट नहीं पता, तो फिलहाल उसे SSTM नहीं फंक्शन कर रहा है। तो हम क्या करें फिर, नहीं होगा प्रेडिक्शन, वैसा नहीं है। अगर हमारा डेटा नहीं है then हम दूसरे सैटेलाइट्स का इस्तेमाल करेंगे। सिमिलरली Oceansat का सीरीज का जो भी डेटा है वन टू थ्री, वो दूसरे देश भी इस्तेमाल करते हैं। आपको नासा का पेज मिलेगा, ESA का पेज मिलेगा अगर आप ढूंढो तो। पूरी दुनिया इस्तेमाल करती है Oceansat का डेटा। एंड आप Bhhoonidhi Portal के ऊपर जाके OCM का डेटा अभी भी देख सकते हो, मैं लिंक कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। एक और चीज आपने देखी होगी कि ये कोई बड़ी डिश जैसी थी राइट ऊपर, वो एक्चुअली कम्युनिकेशन का नहीं है, वो है एक स्कैट्रोमीटर ये है स्कैट थ्री ये इस्तेमाल होता है रेडियो वेव से विंड वेक्टर और वेलोसिटी का इंफॉर्मेशन निकालने के लिए। तो विंड किस तरफ़ जा रही है और कितने स्पीड से जा रही है और उसका भी isro ने ऐसा मोसेक वगैरह कंपोजिट बनाया, आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर। अगर आपको डेली देखना है ओसीएम डेटा या स्कैट थ्री डेटा तो Bhooonidhi Portal के ऊपर एक मस्त एनिमेशन वगैरह बनता है आप तो आप वो देख सकते हो। तो मैं जब फिशरमैन से बात कर रहा था, वो कह रहे थे कि उनका सबसे बड़ा डर विंड ही होता है। तो ऑल स्कैट थ्री फ़िश फाइंडिंग में हेल्प नहीं करता है बट फिशरमैन को सेफ़ रखने में हेल्प करता है। अगली बार जब भी आप फ़िश खाने जाओ या किसी को फ़िश बेचते देखो या फ़िश पकड़ते देखो तो शायद इस सैटेलाइट ने कंट्रीब्यूट किया उस जर्नी में। जिन फिशरमैन से मैं मिला, वो तो उतने इंटरेस्टेड नहीं थे, वो अपने ट्रेडिशनल मेथड से स्टिक करना चाहते थे which is fine पर अगर ज़्यादा लॉस होने लगा तो आई होप कोई तो इन्हें एजुकेट करे, क्योंकि इतने सारे कैपेबिलिटी है, पर ये कॉमन जनरल फिशरमैन तक नहीं पहुँचता। पर काफ़ी सारे फिशरमैन यूज़ करने लगे इसे। अंडमान्स में कुछ जगह केरला में पायलट प्रोग्राम्स वगैरह चल रहे हैं काफ़ी जगह चल रहे हैं इंडिया में। तो हाँ होपफुल एक फोर्थ पेलोड भी है जो एक फ्रेंच पेलोड है आर्गोस करके, वो अलग अलग सेंसर सिस्टम्स का डेटा रिले करते हैं एंड then वो स्टोर करता है। तो ये वो एक हमेशा रहा है Oceansat सीरीज़ में। आपने देखा होगा इस वीडियो में एक भी ऐड नहीं है आपको बीच में देखते वक्त, वो इसलिए क्योंकि मैं मिड्रोल एड्स डिसेबल करता हूँ। सिंस मुझे पर्सनली वो नहीं लगता सही एक्सप्लेनेशन वीडियोस में एड्स होना बीच में। एंड ऑफकोर्स ये मॉडल वगैरह Oceansat का मैंने ही बनाया खुद। तो अगर आपके पास कुछ थ्रो अवे मनी है वेस्ट करने के लिए और अगर आप चैनल को Financially Support करना चाहते हो तो ज़रूर JOIN BUTTON दबाओ। Special thanks to Kartikeya Deval, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Narayan Prasad, Chaitanya, Pradeep Mohandas, Tanmay Deshpande, Nishan Kumar, Vishal Barot, Hydrating, Siddharth Krishna, Krupal Patel, Rajat Deshpande, Nishan Prajapati, Shaunak Penny, Nisarg Mankad, Santosh Kawale, Spark 164, Siva Neelam, Kumar Akhil, Butta Singh, Chandrabadan Singh, Shrikant Kapri, Sirmas Boards, Vishesh Vatsal, What's New, PP, Urmi Bhambani, Ajit Kamat, ETBM, Karti और कुछ एनोनिमस।